नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं पटना की ग्यारह फटाफट खबरों को। पटना में Holika Dahan वाली जगहों पर रहेगी दमकल fire mist technology की गाड़ियां। Holi का त्योहार आने में अब बस कुछ ही दिनों का समय रह गया है। ऐसे में अब Holi को लेकर Bihar में तैयारियां भी तेज है। हालांकि Holi से पहले Holika Dahan मनाया जा रहा है। ऐसे में Holi को लेकर अग्निशमन विभाग ने भी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। पटना शहर के उन जगहों की पहचान की जा रही है जहां पर बड़े स्तर पर Holika Dahan जलाया जाता है। इसके साथ ही उन इलाकों की भी लिस्ट बनाई जा रही है जहां पर अगजा जलाया जाता है। उन स्थान के अगल बगल में झुग्गी झोपड़ी है या नहीं, इस बात का भी ध्यान रखा जा रहा है। इन तमाम जगहों पर दमकल की एक एक गाड़ी की तैनाती की जाएगी। Holi पर विमान से Bihar आना हुआ महंगा। अगर आप भी Holi के मौके पर विमान से Bihar आने की सोच रहे हैं तो आपको सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि देश के बड़े महानगरों से पटना आने का विमान किराया 15 मार्च से ही पीक पर पहुंच चुका है। हालांकि पहले 17 मार्च को सबसे अधिक था। आलम कुछ यूं है कि पटना से दिल्ली जाने वाली फ्लाइटों का किराया दस हजार की सीमा को पार कर चुका है और सामान्य से चार गुना ज्यादा हो गया है। सिर्फ आने का ही नहीं, Holi के बाद पटना से विभिन्न महानगरों को वापस जाने का हवाई किराया 21 मार्च को सबसे अधिक है। मुंबई का आने से भी अधिक Holi के बाद वापस जाने का किराया है और ये बढ़कर बारह हजार के पार हो गया है। अब पटना में ट्रैफिक सिग्नल तोड़ना पड़ेगा महंगा। अगर आप भी राजधानी पटना की सड़कों पर गाड़ी चलाने का काम करते हैं तो आपको संभलने की जरूरत है, क्योंकि राजधानी पटना में अब रेड सिग्नल तोड़ने वालों की खैर नहीं है। अक्सर ऐसा देखा गया है कि लोग जब ट्रैफिक पुलिस आसपास नहीं दिखाई देते तो वो रेड सिग्नल तोड़कर निकल जाते हैं, लेकिन अब पटना में सिग्नल तोड़ने वालों पर ऑटो मोड में कार्रवाई होगी। मिली जानकारी के अनुसार इसको लेकर राजधानी में निगरानी के लिए काम करने वाले सभी सेंटरों को बहुत जल्द एक साथ एक्टिव कर दिया जाएगा। इससे पूरा सिस्टम स्मार्ट हो जाएगा। गांधी मैदान स्थित नए भवन में सभी सेंटरों को एक साथ लाने को लेकर सरकार भी तैयारी तेज कर चुकी है। मोकामा के गंगा नदी में नहाने गए तीन छात्र डूबे। प्रशासन के बार बार समझाने के बावजूद भी गंगा नदी में डुबकी लगाने वाले छात्र मानते ही नहीं हैं। यही कारण है कि जोश जोश में कई बार कई छात्र अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। बीते दिन भी ऐसा ही मंजर देखने को मिला, जब रविवार सुबह 10 बजे पटना के मोकामा थाना क्षेत्र में गंगा नदी में तीन छात्र डूब गए। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार स्नान करने गए जो तीन छात्र डूबे, उनकी पहचान रॉकी, हर्ष और सूरज के रूप में हुई है। स्थानीय लोगों के अनुसार तीनों सकरवार टोला के रहने वाले बताए जा रहे हैं। लोगों का कहना है कि तैराकी के चक्कर में एक छात्र गहरे पानी में डूबने लगा। उसकी जान बचाने के प्रयास में दो अन्य छात्र गहरे पानी में चले गए, जिसके बाद तीनों छात्र गहरे पानी में समा गए। पटना में इतने हजार लीटर देशी और विदेशी शराब को किया गया नष्ट। Bihar में कहने को शराबबंदी लागू है, लेकिन इसकी सच्चाई क्या है इससे आप भी जरूर वाकिफ होंगे, क्योंकि हर दिन के साथ Bihar में शराबबंदी की पोल खोली ही जाती है। वहीं अब तो कुछ ही दिनों में Holi का त्योहार आने वाला है। ऐसे में Holi के मौके पर शराब तस्करों की हलचल भी तेज हो गई है। यही कारण है कि Bihar पुलिस और ज्यादा अलर्ट हो गई। इसी के तहत बीते दिन पटना के तेरह थानों में बरामद शराब को नष्ट करने का काम किया गया। पटना उत्पाद विभाग के निरीक्षक ललन कुमार ने बताया कि रविवार को करीब दस हजार लीटर देशी और विदेशी शराब को नष्ट किया गया है, जिसकी जानकारी पटना उत्पाद विभाग के निरीक्षक ललन कुमार ने दी है।
IIT Patna में पहली बार लॉन्च हुआ बीएमएस। IIT Patna अब तक कामयाबी के कई झंडे गाड़ चुका है। इसी कड़ी में अब IIT Patna ने एक और कारनामा किया है, जिसके तहत ही IIT Patna में रविवार को पहली बार भारत में निर्मित बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम को लॉन्च किया गया और इसके साथ ही लिथियम आयन बैटरी से चलित कम वजन का इन्वर्टर भी लॉन्च किया गया, जो एक चार्ज में एक सप्ताह तक काम कर सकता है और माइनस पंद्रह से बीस डिग्री तापमान में भी अच्छी सर्विस दे सकता है। IIT Patna के लिए ये गौरवान्वित करने वाली खबर इसलिए भी है क्योंकि पहली बार भारत में विकसित और निर्मित इस बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम और लिथियम आयन बैटरी चलित कम वजन के इन्वर्टर को लॉन्च किया गया है। पटना के महावीर मंदिर पहुंचे बंदर की होने लगी पूजा। Bihar में अनोखे भक्त जरूर दिखे होंगे, जिनकी भक्ति देखकर आपको भी आश्चर्य जरूर हुआ होगा। ऐसा ही नजारा बीते दिन राजधानी पटना के महावीर मंदिर में देखने को मिला। दरअसल हुआ कुछ यूं कि मंदिर में शनिवार दोपहर को आरती हो रही थी। इस बीच बाहर गेट से एक बंदर मंदिर में पहुंचा। देखते ही लोग उसे रास्ता देते गए और वो आगे बढ़ता गया। मंदिर के बाहर वो महावीर जी की मूर्ति के सामने बैठ गया। काफी देर तक वो वहीं बैठा रहा। उसको देखे लोग ने खूब जयकारे लगाए। थोड़ी ही देर में भक्तों की भीड़ भी लग गई और लोगों ने पूजा अर्चना तक शुरू कर दी। श्रद्धालुओं ने कहा कि महावीर मंदिर में बंदर का दर्शन सुखद अनुभूति है। मंदिर के पुजारियों का कहना है कि पहले ऐसा नहीं हुआ है। पटना के श्री कृष्ण साइंस सेंटर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। यहाँ आपको कई प्रकार के विज्ञान से जुड़ी चीजें देखने को मिलेंगी। पर्यटन के तौर पर विज्ञान केंद्र बेहतरीन विकल्प है। आपको यहाँ विभिन्न प्रकार के दर्पण मिलेंगे। यहाँ विभिन्न महापुरुषों की स्टैचू बनी है। पार्क, कुएं, बच्चों के खेलने के लिए पर्याप्त साधन है। विभिन्न प्रकार की मूर्तियां हैं। यहाँ के डिजाइन और विज्ञान की वस्तुओं को देखकर आप रोमांचक हो उठेंगे। Fun science gallery, popular science gallery, Vishwarupa, three D show, Mahasagar, Jurassic park, evolution, चित्रों और रंगों की अवधारणा और उनका परावर्तन का दृश्य मौजूद है। विभिन्न प्रकार की प्रदर्शनियां आपको सहज ही अपनी तरफ खींचे रखेंगी। यूक्रेन से पटना लौटे शांतनु और उनकी पत्नी ने सरकार को किया धन्यवाद। यूक्रेन और रूस के बीच में युद्ध के कारण Bihar के कई छात्र वहां पर फंसे हुए थे। हालांकि Bihar सरकार केंद्र सरकार की मदद से सभी छात्रों को वहां से निकालने में जरूर लगी हुई है। इसी कड़ी में बीते दिन यूक्रेन से पटना के एक और दंपति लौटे हैं। इनका नाम शांतनु है, जो 25 साल से वहां पर रहते हैं। उन्होंने दावा किया है कि यूक्रेन के अंदर भी भारतीय दूतावास, भारत की सरकार, हिंदू सेवा संगठित क्षेत्र और कई संगठन लगातार भारतीयों की मदद कर रहे हैं, जिससे कि भारत के लोग किसी न किसी बॉर्डर तक पहुंच सके। यूक्रेन में रहते थे, बीते दिन ही वो अपनी पत्नी के साथ पटना लौटे हैं। उन्होंने कहा है कि भारतीय दूतावास से उन्हें काफी मदद मिली है, इसके चलते वो अपने घर तक लौट पाए हैं। पटना में ट्रैक्टर चालक से घूस लेते दरोगा को एसएसपी ने रंगे हाथ पकड़ा। शनिवार को पटना सिटी के चौक थाना क्षेत्र के कंगन घाट पर बालू से लदे ट्रैक्टर से अवैध वसूली करते हुए चौक थाने के दरोगा कन्हैया तिवारी और चालक रामनारायण यादव को एसएसपी सरदार मानवजीत सिंह ढिल्लों ने रंगे हाथों पकड़ लिया। इतना ही नहीं, बालू से लदे दो ट्रैक्टर को भी जब्त कर लिया। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मौके पर ही तलाशी के क्रम में दरोगा की जेब में नौ सौ बीस रुपए और चालक की जेब में चार सौ पंद्रह रुपए बरामद किए गए। इस बाबत दिशा डीएसपी अमित शरण ने बताया कि गिरफ्तार दरोगा के कमरे से तलाशी के दौरान ग्यारह हजार, चालक के कमरे में से सोलह हजार रुपये मिले। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और Petrol डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव आज 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार चार सौ साठ रुपये था। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार आठ सौ साठ रुपये है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार तीन सौ रुपये है। इसके साथ ही राजधानी पटना में Petrol की कीमत एक सौ पाँच दशमलव नौ तीन रुपये प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपये प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम सोलह डिग्री सेल्सियस है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है रघुनाथ प्रसाद, सुमन सौरभ, नुन्नू कुमार, समर राज, सौरभ मिश्रा, शोभाकांत पाठक, जितेंद्र ठाकुर, नीरज कुमार, सानिया खातून, राजकुमार, धीरज कुमार, राजा कुमार यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हमारे दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार पटना में ट्रैफिक सिग्नल नियमों का पालन लोग करते हैं या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।